जहिन गाइज, इंडियान आर्मी के JCOs, यानि कि जुनियर कमिशन आफिसर रैंक्स के परसनल्स की सेलरीज क्या होती हैं? एन डिफेंस के अज़ के एपिसोड में हम आपको इंडियान आर्मी के JCO रैंक्स के अंडर में तीन रैंक्स आते हैं जो कि 5200 रुपए है बेसिक पे के साथ में जब मिलिटरी सर्विस पे मिल जाता है तो टोटल सैलरी बनता है 34400 रुपए इसके इलावा भी इंडियान आर्मी में कुछ अलाउंसे होते हैं जैसे के ट्रांसपोर्डेशन अलाउंसे फिल्ड एरिया अलाउंसे इस तरह के अलाउंसे उनके काम के उपर जाता तर डिफेंड करता है लेकिन जो सैलरी है वो है 34400 रुपए फॉर नाइब सुवेदार जैसियो का जो सेकंड टॉप रैंक है वो है सुवेदार और फौज में सुवेदार का जो बेसिक पे है वो 45000 रुपए है उसके उपर इन्हें 5200 रुपए का मिलिटरी सर्विस पे भी दिया जाता है तो कुल मिलाकर सैलरी बन जाता है 50200 रुपए इसके उपर उन्हें अदर अलाउंस भी मिलते है जो उनके काम के उपर डिपेंड करता है GCO के टॉप रेंक है सुबधार मेजर फौज में एक सुबधार मेजर की बेसिक पे होता है 47,600 रुपीस इसके उपर उन्हें 5,200 रुपए का मिलिटरी सर्विस पे मिलता है खुल मिलाकर सुबधार मेजर का सेलरी बनता है 52,800 रुपए इसके साथ में उन्हें इंडियन मिल्टरी के other allowances भी मिलेंगे काम के उपर depend करके इंडियन आर्मी को इन salaries के इलावा भी कुछ ऐसे facilities दी जाते हैं जो इंडिया के किसी भी government service में नहीं दिया जाता अगर आप जानना चाते हैं तो इसके ऊपर मैंने एक separate वीडियो बनाया हुआ है आई बटन में लिंक है वहाँ पर जाके वो वीडियो देख सकते हैं आज मेरा गला थोड़ा खराब है अगर समझाने के तरीके में या फिर बात करने के clarity में कुछ प्राबलम आई है तो हाथ जोड़कर मैं आप सबसे माफी मांगना चाता हूँ क्योंकि मेरा viewers मेरा subscriber ही मेरा भगवान है और उन viewers से मैं एक छोड़ा सा request करना चाता हूँ चैनल को प्रीज सब्सक्राइब करते बैन उप्रिस कर लिए क्योंकि डिफर्ट सेलेटेट वीडियो उस चैनल में आपको मिलते रहेगी चलिए मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक लिए जहीं जबारा